दोस्तों, इस कहानी का शुरुआत में हमें मेंडो सिटी को दिखाया जाता है, जो कि ना हवा में तैर रहा होता है। और ये सिटी बहुत ज़्यादा हाईटेक सिटी होता है। वही हमें डॉक्टर टेनमा को दिखाया जाता है। और इन्होंने ही मेंडो सिटी को बनाया है। उन्होंने बहुत सारा रोबोट बनाया है, जो कि ना इंसान का काम करता है। और टेनमा एक साइंटिस्ट है, वो सभी रोबोट का चीफ है। और वही स्कूल में हमें टेम्बा का बेटे टॉम्बी को दिखाया जाता है। और टॉम्बी का स्कूल में एक टेस्ट होता है, जो कि ना वो आसानी से पार कर लेता है। और वही हमें और इन रोबोट को दिखाया जाता है, जो कि ना टॉबी का केयर टेकर होता है। और जब टॉबी अपना कार में बैठता है, तभी उसका पापा लाइव कॉन्फ्रेंस करता है। और फिर टॉबी का पापा टॉबी से कहता है, मैं तुम्हें कहीं ले जाने का वादा किया था, लेकिन प्रेसिडेंट मुझे कुछ काम दिया है, जिसके कारण मैं तुम्हें लेकर नहीं जा पाऊँगा। और इसीलिए मैं अपना वादा पूरा नहीं कर सकता। और फिर टॉबी अपना पापा से कहता है कि आप मज़ाक कर रहे टेनमा कहता है, मैं कभी मज़ाक नहीं करता। और वो मीटिंग क्लोज कर देता है। और तभी टॉबी ओरिन से मिनिस्ट्री ऑफ़ साइंस चलने के लिए कहता है, लेकिन ओरिन जाने से मना कर देता है, लेकिन टॉबी ओरिन को फोर्स कर चलने जाता है और फिर प्रेसिडेंट स्टोन और टेनमा को दिखाया जाता है और टेनमा प्रेसिडेंट से कहता है कि डॉक्टर एलिफेंट मेरा फ्रेंड है और मैं उन्हें काफ़ी समय से जानता हूँ, हमारा मकसद के लिए कभी वो हाँ नहीं करेगा। इस बात पर प्रेसिडेंट कहता है, मैं डॉक्टर एलिफेंट को देख लूँगा। और तभी टॉबी अपना पिताजी के पास आता है और कहता है कि मुझे डेमोटेशन देखना है, जिसके बारे में आप हमेशा बात करते हैं। और फिर प्रेसिडेंट टॉबी को अपने साथ आने के लिए कहता है और टॉबी उनसे कहता है कि डे क्लास टेक्नोलॉजी काफ़ी पुराना हो चुका है और सभी जगह उसको बंद कर दिया गया है। और टॉबी का ये बात सुनकर प्रेसिडेंट रोबोट से कहता है कि किसी और जगह ले जाओ टॉबी को। और वही हमें डॉक्टर अल्फान को दिखाया जाता है, जो कि ना सभी लोगों को ब्लू फोन एनर्जी के बारे में समझा रहा होता है और कहता है ये एनर्जी न्यूक्लियर से बहुत ज़्यादा पावरफुल है और इसको सही से इस्तेमाल किया जाए तो दुनिया को बदल सकते हैं। और डॉक्टर कहता है ब्लू को एनर्जी के साथ इसका नेगेटिव एनर्जी भी मिला होता है, जो कि ना रेड एनर्जी है और ये बहुत खतरनाक है। और तभी प्रेसिडेंट आता है और रोबोट से कहता है कि रेड और ब्लू एनर्जी को ले जाने के लिए। और प्रेसिडेंट एल्फेन से कहता है कि और एक बार मुझे चुनाव जीतना है और ब्लू को एनर्जी के माध्यम से मैं अपना आर्मी को और भी ज़्यादा पावरफुल बनाऊँगा और मैं फिर से इस चुनाव को जीत सकता हूँ। और वही हमें टॉबी को दिखाया जाता है। रोबोट टॉबी को रूम के अंदर बंद कर देता है, लेकिन रोबोट को चकमा देकर टॉबी भाग जाता है। और टेन में बीस के बाद रोबोट को शुरू करने के लिए कहता है और रोबोट के अंदर ब्लू को एनर्जी को डालने जा रहा होता है, लेकिन प्रेसिडेंट मना करता है, उसके बदले रेड एनर्जी को डाल देता है रोबोट के अंदर और कहता है कि मुझे प्रेसिडेंट के चुनाव जीतना है, इसके लिए रोबोट ताकतवर होना चाहिए। और प्रेसिडेंट रोबोट के अंदर नेगेटिव एनर्जी डालने के बाद उसको टेस्ट करने लगता है और टॉबी भी डेमोस्ट्रेशन पे आ जाता है। रोबोट शुरू शुरू में अच्छे से काम कर रहा होता है, लेकिन अचानक से रोबोट सभी का ऊपर हमला करने लगता है और टेनमा जल्दी से दरवाजे को लगा देता है, लेकिन टॉबी अंदर ही फंसा हुआ होता है। और फिर टेनमा टॉबी को निकालने के लिए दरवाज़ा खोलता है, लेकिन दरवाज़ा नहीं खुलता और रोबोट दरवाजे को तोड़ने के लिए अपना पावर का इस्तेमाल करता है, जिसके वजह से टॉबी की जान चला जाता है। और डॉक्टर अल्फान रोबोट को रोकने के लिए ब्लू को एनर्जी को यूज़ करता है और रोबोट को डिस्ट्रॉय कर देता है। और फिर टेनमा टॉबी को याद करता हुआ रोने लगता है। टेनमा को टॉबी का एक टोपी मिलता है, जिसके अंदर एक बाल होता है। उस बाल का सहायता से एक रोबोट बनाता है और उसके अंदर याददाश्त और खूबियाँ टॉबी का होता है और डॉक्टर अल्फान से ब्लू को एनर्जी लेकर आता है और उस रोबोट के अंदर डाल देता है, जिससे कि वो काफ़ी शक्तिशाली और रोबोट टॉबी की तरह बन जाता है। और टेनमा टॉबी को देखकर बहुत खुश होता है क्योंकि वो एक रोबोट है, लेकिन उसका हरकत है सब कुछ टॉबी की तरह होता है और टेनमा को लगता है कि उसका बेटा है। और फिर दूसरा दिन टॉबी अपना पिताजी से कहता है कि पिताजी, मैं क्या बीमार हो गया था? टेनमा उसे कहता है कि तुम बीमार नहीं थे, ये कहकर गले लगा लेती है। और फिर ऑरेन टॉबी को देखकर चौंक जाता है क्योंकि उसे टॉबी रोबोट दिखाई दे रहा था, लेकिन उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, इसीलिए वो चला जाता है। और फिर टॉबी का पिता उसे कहता है कि तुम्हें अब से स्कूल में जाने का ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें घर में ही पढ़ाऊँगा और अब से मेरा काम तुम्हारा साथ ही रहना है, क्योंकि टॉबी मर गया था और टेनमा टॉबी का यादों के साथ कुछ टाइम गुजारना चाहता है। और फिर टेनमा टॉबी को पढ़ाने लगता है और कुछ क्वेश्चन का आंसर देने के लिए कहता है। टॉबी जल्दी से क्वेश्चन का आंसर दे देता है और साथ ही साथ सवालों को रोबोट बनाकर नचाने लगता है, जो देखकर टेनमा बहुत नाराज़ होता है और उसे कुछ किताब लेकर देता है और कहता है कि इसको पढ़ने का कोशिश करो, यह बोलकर उधर से चला जाता है। लेकिन टॉबी पढ़ने का वजह पेज फाड़ कर उससे खिलौना बनाता है और और इनके साथ खेलने लगता है। और तभी टेनमा आता है। टेनमा टॉबी से पूछता है, मैंने तुम्हें पढ़ने के लिए दिया था, लेकिन तुमने फाड़ कर खिलौना बनाया है। इस बात पर ऑरिन कहता है, टॉबी का कोई गलती नहीं है, मैंने ही जानबूझकर ऐसा करने के लिए बोला था। और उसने टॉबी की कैप लगाई थी, जो देखकर टेनमा कहता है, एक रोबोट को मेरे बेटे का कैप लगाना नहीं चाहिए। और ये सुनकर रोबोट उदास होता है। टेनमा टॉबी को अपना कमरे में भेज देता है और फिर टेनमा डॉक्टर एल्फान को फ़ोन करता है और कहता है कि मैंने टॉबी रोबोट को बनाकर गलती किया है, क्योंकि ये थोड़ा अजीब है और मैं जब भी इसके तरफ़ देखता हूँ मुझे अफसोस होता है, क्योंकि टॉबी कभी भी लौट के नहीं आ सकता। और ये बार बार याद दिलाता है उसका। और वही टॉबी कमरे में बैठा हुआ होता है और बाहर दो रोबोट ग्लास साफ़ कर रहा होता है और दोनों रोबोट का बातें टॉबी सुन पा रहा होता है। इसीलिए टॉबी जाकर दोनों रोबोट से पूछता है, मैं आप लोगों का बातें कैसे सुन पा रहा होता हूँ? क्योंकि मैं तो एक इंसान हूँ। और दोनों रोबोट टॉबी से डरता है, तभी टॉबी नीचे गिर रहा होता है। लेकिन टॉबी के अंदर ब्लोको की एनर्जी होता है, जिसके कारण टॉबी हवा में उड़ने लगता है। टॉबी को उड़ना नहीं आता, इसीलिए वो इधर उधर टकराने लगता है। लेकिन कुछ देर बाद टॉबी उड़ना सीख जाता है और वो पहाड़ों के अंदर से निकलता है। टॉबी अपना पावर के बारे में पिताजी के पास जाता है कहने के लिए और फिर जनरल हिगरल प्रेसिडेंट से कहता है कि एक अनजान चीज़ हवा में उड़ रहा है और रोबोट कहता है, ये ब्लोको एनर्जी है। ये बात सुनकर प्रेसिडेंट बोलता है, उसको लेके आओ मेरे पास। दोस्तों, मूवी में आगे क्या होगा ये देखने के लिए भाग दो का लिंक कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है, आप लोग जाकर देख सकते हैं। धन्यवाद वीडियो आखिरी तक देखने के लिए।